नंदनवन पुलिस स्टेशन अंतर्गत रविवार की रात दो गुटों में जमकर संघर्ष हुआ। दोपहिया वाहन को लेकर हुए विवाद में दोनों गुटों ने एक दूसरे पर हथियारों से हमला कर दिया। इसमें चार लोगों की बुरी तरह जख्मी हो गए, जबकि एक की हालत गंभीर बताई जा रही है। इस घटना से दर्शन कॉलोनी परिसर में रहने वाले नागरिकों में दहशत का माहौल है। मिली जानकारी के मुताबिक संजय नगर नंदनवन निवासी शेख एजाज शेख असलम की शिकायत पर सद्भावना नगर निवासी इरफान उर्फ भोला रऊफ खान, नंदनवन झोपड़पट्टी निवासी गणेश उर्फ गण्या नाइक, भावेश उर्फ भव्या, पीयूष शेंडे, हसनबाग निवासी सैयद परवेज, ताजबाग निवासी बल्लू नायक और फैजान अली के खिलाफ मामला दर्ज किया गया, जबकि इरफान की मां सलमा की शिकायत पर हसनबाग निवासी सोहेल अली, शेख एजाज, शेख जावेद, विक्की फरकुंडे और तनवीर अली के खिलाफ मामला दर्ज किया गया। बताया जाता है कि आरोपियों ने विक्की से उसकी गाड़ी खरीदी थी, लेकिन उसके पैसे नहीं दिए और वाहन भी वापस नहीं कर रहे थे। रविवार की रात विक्की अपने दोस्तों के साथ आरोपियों के वाहन मांगने गया, वहीं दोनों पक्षों के बीच विवाद हो गया। पहले तो एक दूसरे पर लातों घूसों की बरसात की गई, बाद में आरोपियों ने धारदार हथियारों से एक दूसरे पर हमला कर दिया। पुलिस ने विविध धाराओं के तहत मामला दर्ज किया है।